हे एवरीवन, फाइनली सलार मैंने देख ली और सलार की स्टोरी मेरे दिमाग पर ऐसा असर डाली है और इसकी एंडिंग जिस सस्पेंस के साथ खत्म होती है ना, मेरे तो होश उड़ गए थे भाई। अब सलार को देखने के बाद मुझे अब समझ में आया कि Prashant neel ऐसा क्यों बोल रहे थे कि सलार केजीएफ से भी बड़ी है। इसके एक्शन और स्टोरी हर मायने में बेटर थे, बट कुछ जगह निगेटिव भी फील होता है कि Prashant neel साहब आपने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी, अगर ये सब नहीं करते तो शायद सलार अब तक की आई सबसे one of the best movie होती। तो वेल जो भी है, सलार हमें फिर भी पसंद आई। देवा का जो कैरेक्टर होता है ना, जो शायद ही ऐसा कैरेक्टर हमने किसी फिल्म में देखा हो। अरे भाई Prashant neel ने देवा का कैरेक्टर जिस तरह का बनाया है ना, उसको जो हाथ भी लगाएगा उसका वह हाथ काट देगा और पूरे फिल्म के अंदर कोई उसे टच भी नहीं कर पाता भाई। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ सलार के एंडिंग को लेकर। तो स्पॉइलर अलर्ट, अगर अभी तक सलार नहीं देखी है तो इस वीडियो को यहीं पर छोड़ सकते हैं। और हाँ, सलार की स्टोरी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होने वाली है, तो अपना दिमाग थोड़ा ढंग से यूज कीजिएगा। अगर समझ गए तो मान गए बॉस। तो चलिए बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं ना। देखिए, डाकुओं के तीन कबीले थे, मन्नार कबीला, सोरियांग कबीला, घनियार कबीला, जो गरीब बस्ती और इलाकों को लूटने के बाद एक खानसार नामक जगह बनाते हैं। अब खानसार का राजा इंडिया के मैप से खानसार का नामो निशान मिटा देता है और कोई भी संविधान नियम कानून खानसार पर लागू नहीं होता है, लेकिन खानसार का नियम कानून हर जगह लागू होता है। जिस तरह से हर एक देश अपना एक अलग ही संविधान बनाया होता है, उसी तरह खानसार के नियम कानून अपनी खुद की एक किताब होती है जिसका नाम निबंधन होता है और उसके नियम कानून पूरी दुनिया पर लागू होते थे, क्योंकि खौफ था भाई खानसार का खौफ। वहीं निबंधन के मुताबिक खानसार को 101 भागों में बांट दिया जाता है और हर भाग का एक नायक चुना जाता है। पहचान के हिसाब से हर एक नायक को कड़ा दिया जाता है। फिर एक दिन शिव मन्नार की मौत हो जाती है, जो वहाँ का राजा होता है या फिर कह ले सबसे बड़ी टेरिटरी का मालिक होता है। और मन्नार, सौर्यांगा और घनियार कबीले मिलकर एक फैसला लेते हैं और उस हिसाब से सौर्यांग कबीले के धारा को वहाँ का राजा बनना था। लेकिन राज मन्नार को अपनी पिता की गद्दी को छोड़ने का कोई इरादा नहीं रहता और राज मन्नार ने सौर्यांग कबीले के जितने भी लोग थे उनको मार डाला और वहाँ का राजा बन गया। फिर कहानी आगे बढ़ती है और राज मन्नार किसी काम बस बाहर जाना चाहता था और इसलिए वह अपने बेटे वरदराज को गद्दी पर बिठाना चाहता था, जिसके लिए उसके मंत्री और सलाहकार के बीच मतभेद हो जाता है और वह वरदराज को खत्म करना चाहते हैं। अब वरदराज अपनी गद्दी बचाने के लिए Most Voilant Man देवा को बुलाता है और देवा खानसार में आते ही तबाही मचाना शुरू कर देता है। वह वर्धा के लिए किसी का हाथ काट देता है तो किसी का गला। वहीं उसी समय राज मन्नार वापस आता है और एक आदमी को पकड़ कर लाता है जो कि सौर्यांगा कबीले से होता है, जबकि राज मन्नार सौर्यांगा कबीले के हर एक आदमी को मार दिया होता है। बट वह आदमी बताता है कि उस रात जब तुम लोग सौर्यांगा के लोगों को मार रहे थे तो उनमें से कुछ लोग बच जाते हैं। अब सौर्यांगा की सेना सही मौके की तलाश में है, तुम्हें तुम्हारी गद्दी से उखाड़ फेंकने के लिए हर एक सौर्यांगा तैयार है सिवाय एक के, जो कि देवा होता है। वह बोलता है कि धारा याद है तुम्हें, 25 साल पहले इस गद्दी पर उन्हें बैठना था, हमारा नायक, पर तूने उसे मार डाला, लेकिन उनका बेटा जिंदा है। उस रात तेरे बेटे वर्धा ने देवा को बचाकर खानसार से बाहर भेज दिया था। हम सब इतने सालों से उसे ढूंढ रहे थे, लेकिन वो खुद लौट आया। जब से उसने खानसार में कदम रखा है उसने तबाही मचा कर रख दी है। तो भाई लोग एक तरफ पूरा खानसार गद्दी के लिए लड़ मरने को तैयार था, दूसरी तरफ हर सौर्यांगा उस गद्दी को जलाने के लिए तैयार था। लेकिन देवा ने वही गद्दी वर्धा को दिलाने का वादा किया था, लेकिन उस गद्दी पर बैठने का हक सिर्फ देवा का था, यानी देवा सौर्यंगा कबीले का ही था। और उसके पिता धारा को राजमन्नार मार देता है, जबकि वह खानसार का राजा बनने वाला होता है, पर देवा उसका बेटा रहता है जिसे अभी तक कुछ पता नहीं होता। वहीं जब लास्ट में देवा और वर्धा लोगों को मार रहे होते हैं तो देवा लोगों को मारने के बाद अपने कपड़े उतारता है और उसके शरीर पर तलवार के निशान दिखाई देते हैं, जो कि सौर्यांगा के लोगों की वह पहचान होता है। वहीं वर्धा उस निशान को देखकर समझ जाता है कि ये तो सौर्यांगा है। बस यहीं पर Salaar part one cease fire खत्म कर दिया जाता है। अब यहाँ कहानी और भी इंटरेस्टिंग होती जाती है और लोगों के मन में कई सवाल छोड़ जाती है कि क्या वर्धा देवा के बारे में ये सब कुछ जानने के बाद भी उसे मारने की प्लानिंग बनाएगा, या फिर देवा को जब पता चलेगा कि जिस गद्दी के लिए मैं लड़ रहा हूँ, जिस गद्दी को मैं देवा को दिलाने के लिए लोगों को मार रहा हूँ, उस गद्दी पर मेरा हक है और राज मन्नार ने मेरे पिता को मारकर गद्दी को छीना है, तो देवा क्या करेगा। अब देवा और वर्धा के बीच जंग छिड़ेगी। वर्धा अपने पिता और खानसार की गद्दी को बचाने के लिए लड़ेगा, तो देवा 25 साल पहले अत्याचार और अपने पिता के बदले के लिए लड़ेगा। गजब भाई, इसकी कहानी दिमाग हिला देने वाली होती है। अब सलार पार्ट टू के अंदर मजा आ जाएगा। सलार पार्ट टू एकदम तबाही से भरा पड़ा होने वाला है। अब आप लोग सलार पार्ट टू के लिए कितना एक्साइटेड है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।